हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं LCM tatha HCF। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि LCM किस प्रकार निकाला जाता है और HCF किस प्रकार निकाला जाता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और सीखते हैं LCM tatha HCF nikalna। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम यहाँ पर संख्या लिखते हैं कि हमें किन किन का LCM और HCF निकालना है। तो दोस्तों जैसे हम मान लेते हैं कि हमें तो दोस्तों हम मान लेते हैं कि हमें तीस व जैसे मान लेते हैं बयालीस, दोस्तों मान लेते हैं कि हमें तीस व बयालीस का LCM व HCF निकालना है। तो दोस्तों मान लेते हैं कि हमें तीस व चालीस का LCM व HCF निकालना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम निकालते हैं LCM. सबसे पहले तो दोस्तों निकालते हैं LCM. तो दोस्तों LCM की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल यानी लघुत्तम समापवर्तक, और HCF की फुल फॉर्म होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी यानी इसका हिंदी में अर्थ होता है महत्तम समापवर्त्य। तो दोस्तों ये होती है LCM HCF की फुल फॉर्म। तो दोस्तों अब निकालते हैं LCM. तो दोस्तों LCM निकालने के लिए क्या होता है कि जो संख्याएं होती है, चाहे एक संख्या हो चाहे दो हो या चाहे तीन हो, तो उनको एक साथ में लिखा जाता है इस प्रकार तीस बयालीस। तो हमारे पास दो संख्या अगर तीन हो तो यहाँ पर कॉमा लगाकर वो तीसरी संख्या और लिख देते हैं। अब इस प्रकार यहाँ पर जैसे हम निकालते हैं अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं, उसी प्रकार इनका अभाज्य गुणनखंड करना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम जानते हैं कि छोटी संख्या का भाग दिया जाता है। तो सबसे पहले तो इनमें छोटी संख्या का भाग जाएगा वो है दो, एक का तो सभी संख्याओं के अंदर भाग जाता है। तो सबसे पहले दो का भाग जाएगा, तो तीस के अंदर दो का भाग जाता है हमारा पंद्रह बार। अब बयालीस के अंदर इक्कीस बार। अब दोस्तों पंद्रह के अंदर और इक्कीस के अंदर दोनों के अंदर दो का भाग नहीं जाएगा। अब देखते हैं तीन का, तो हम देखते हैं कि इनके अंदर तीन का भाग जाएगा। तो अब देखते हैं तीन का भाग। तो दोस्तों तीन का भाग पंद्रह के अंदर जाएगा हमारा पाँच बार और इक्कीस के अंदर जाएगा हमारा सात बार। अब जाएगा हमारा पाँच बार, पाँच का सात के अंदर नहीं जाएगा, अब जाएगा हमारा सात का। तो दोस्तों इस प्रकार सबसे पहले तो हमें इनका LCM निकालने के लिए सबसे पहले इन दोनों का हम एक साथ अभाज्य करना है। अब क्या करना है कि इनको गुणा में लिख देना है, जैसे दो इंटू तीन इंटू पाँच इंटू सात। तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारे पास दो इंटू तीन, तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारे पास छः, और छः का पाँच के साथ गुणा तो छः पंजे तीस, और तीस का जब सात के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारा सात ये इक्कीस यानी दो सौ दस। तो दोस्तों इस प्रकार जो हमारा तीस व बयालीस का जो LCM है, LCM आ गया हमारे पास दो सौ दस। तो दोस्तों ये आया हमारे पास LCM तीस व बयालीस का। अब दोस्तों निकालते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट है वो हमारा HCF, highest common factor.
HCF. अब दोस्तों HCF के लिए क्या करेंगे कि HCF के अंदर इन दोनों का अलग अलग अभाज्य गुणनखंड होता है। जैसे सबसे पहले तो तीस का अलग होगा और बयालीस का अलग होगा। जितनी संख्या होगी उनका अलग अलग होगा। यहाँ पर तीस और बयालीस दो संख्या है, अगर तीन संख्या होती तो तीनों का अलग अलग होता, चार होती तो चारों का अलग अलग होता। तो तीस का करते हैं अभाज्य गुणनखंड, तो सबसे पहले तो दो का जाएगा पंद्रह बार, और अब जाएगा तीन का पाँच बार, अब जाएगा पाँच का एक बार। तो तीस को लिख सकते हैं दो इंटू तीन इंटू पाँच। इसी प्रकार बयालीस के अंदर दो का जाएगा इक्कीस बार, इक्कीस के अंदर जाएगा दोस्तों हमारा तीन का सात बार, अब जाएगा हमारा सात का एक बार। तो बयालीस को हम लिख सकते हैं दोस्तों दो इंटू तीन इंटू सात, दो इंटू तीन इंटू सात। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमने क्या किया, HCF निकालने के लिए जो संख्याएं थी उनका हमने अलग अलग अभाज्य गुणनखंड कर दिया। इस प्रकार इन दोनों को इस प्रकार गुणा में टुकड़ों में तोड़ दिया। अब दोस्तों क्या करना है कि हमें इन दोनों के अंदर कॉमन देखना है। तो हम देखते हैं कि दो इन दोनों के अंदर कॉमन है, इसके अलावा तीन इन दोनों के अंदर कॉमन है। अब दोस्तों देखते हैं कि पाँच इसके अंदर है तो इसके अंदर नहीं है, सात इसके अंदर है तो इसके अंदर नहीं है, तो पाँच सात इनके अंदर कॉमन नहीं है। तो अब जो हमारा दो कॉमन है और तीन कॉमन है, तो अब क्या करेंगे कि HCF के अंदर हम क्या करेंगे कि दो और तीन कॉमन है तो इन दोनों को गुणा कर देंगे, दो एक दो ले लेंगे, एक तीन ले लेंगे। तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारे पास तीन इंटू दो यानी छः, तो HCF आ गया हमारे पास दोस्तों छः। तो दोस्तों इस प्रकार ये था हमारा आज का टॉपिक LCM व HCF निकालना। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।